नमसक्क व्याब में बात करेंगे इंदिया में जितने भी को तोस हमारा और चलने केलिए OF तो आगर जल जाता है किसी जगह का स्कीन या फिर कोई प्रकार का घाव होता है कोई इंजुरी होता है तो वहां पर स्कीन डेमेज होता है हमारा और स्कीन डेमेज होने के साथ साथ इंफेक्शन का चांस बढ़ता है क्योंकि शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है स्कीन जो शरीर को पूरे पूरा एरिया से कवर करके रखता है कुछ जगा छोर कर वहां पे अलग टाइप के कवरिंग होते हैं तो यह स्कीन बॉडी में अवेलेबल है जो मैक्सिमम एरिया बॉ कट लग जाना कि वह तरह का हो जाना उसके साथ साथ जल जाता है किसी कारण तो उसमें भी इसकीन जब भी होगा तब ही चांस बनता है कि बैक्टीरिया वाईरश प्रोटोजा किसी बी तरीके कर जो अलग अलग प्रकार के पैथर जें से वह अंदर आएगा और वह इंफेक होते हैं और लिक्ट वोत Carroll कहते हैं तो अलग-अलग प्रकार के। मार्केट में अगर आप जाएंगे तो हजारों प्रकार के अंतीस्यीक्स Аवेलेबल होंगे सारे के सारे antiseptics का एक ही मतलब होता है कि उसमें सब में कुछ ना कुछ android reperty होता है antimikrobial property होता है तau यह जो एंटी-bacterial property है तो बैक्तीरिया को मारेगा बैक्तीरिया को अगर मारेगा तो बैक्तीरिया को या यहाँ पर कोई य 캡 बाम करूंगा इसा पर करूंगाлись यहां पर कुछ-सारी बात हैं की बात करूंगा जासे कि के इसमे नहीं करूंगा यहांब करूंगानाई करूंगा कुछ बहुति प्रचलित सालो से मौझूद हैं बहुत अच्छा काम नियो पौरें पाउडर इतना ट्रॉस्टेड एक नेम इतना ट्रॉस्टेड एक ब्राइंड क्योंकि यह जो पाउडर है मैं जब छोटा था तब से लेकर आज देखता रहा हूं और मुझसे भी पहले एक जिनरेशन पहले भी यह पाउडर मौझूद था मार्केट में और दि the best जो antiseptic antiseptic powder होता है जो available मार्केट में क्योंकि Neosporine powder में तीनों प्रकार की Antibiotics होता तो 3 in 1 Antibiotic Powder ही है इसमें Neomycin है इसमें Polymixin B है ठीक है और इसमें Besitracing यह तीन अलग अलग antibiotics हो ठीन अलग अलग antibiotics हर प्रकार के बैक्टिरिया को धून धून के मारता है क्योंकि स्कीन हमारा एक ऐसा जगा होता है जहां पे स्कीन सर्फेस में बहुत सारे बैक्टिरिया हर वक्त मौझूद होता है क्योंकि एयर में बैक्टिरिया है और यह बैक्टिरिया स्कीन के उपर डिपोसिट करता है मगर वो अंदर नहीं जा सकता क्योंकि कीन हमको प्रोटेक करके रखा हुआ है जब भी स्कीन में कोई डैमेज आता है मालो वह कट के वजए से उनके वजए से वह घाओ के बज़े से या फिर वह सकता है कि जलने के वज़े से जब जल जाएगा तो बाकि स्कीन के नीचले वाले जो पॉरीन पर्टिकुलर्ली उन्ड हीलिंग में बहुत मदद करता है कि उन्ड में अगर कट लगता है स्मॉल टू माइनर कट माइनर टू मॉडरेट वहां पर नियुस पॉरीन पावडर को आप ऐसे दे दो बाहर से उसमें टच करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको तो एंटि सेप्टिक पाउडर डाट इस अवेलेबल इन इंडिया उसके बाद अगर बात करते हैं तो वह एक और वह एक और वह एक लिक्विट के तरह भी बिखता है जिसको बोलते बीटा डाइन हर किसी ने देखा हर किसी ने सुना और ऐसा कोई हॉस्पिटल नहीं है जहां act बीटा डाइन यूटिलाइज में होता और बीटा डांव और गयां राग नाम से नम ज्यादा विखता क्वे एंडिक करना होता है जेहां पे अरटिफिशलि बाहर से विट नाइफ और चाकु से काटना पड़था लाहाकब करने से पहले जगा को टेखर ली से रिक कな तो इस पी तरीवाश किया जाएगा वहां पोछीज किया जाता है यूज ना उस दो करने घुख सबस्टरीर मेंजर काम करें ताकि एगजिस्टिंग में एक्जिस्टिंग स्कीन में या फिर जो चीज से मुटलाइज करें वहां पर कोई बैक्टिरिया हो वहां पर जाके कोई क्ट लगता है तो वहां पर करें जहां पर अपर जो जाके दो तीन चारी हो गया वहां पर पर सिर्फ और सिर्फ यह मेडिकेशन से काम नहीं का वहां पर आपको और इंटी बातिक्स लेना होगा पॉजिटिव को ही मारेगा। ज्याज़तर दर केसेज में गर्म पॉजिटिव बैक्टिएर कॉककस चाफायलो कॉकस तरीके का बैक्टिरिया उसको मारने के लिए अलग गजल जो एंटीबायोटिक के बाद हम कर रहे हैं वह वह एंटीबायोटिक जो है वह वह पॉजिव निकटीव दुनों को ही मारता है तो ऐसे सोच कि आपको मेडिसिन लेना पड़ेगा यह ट्रॉपिकल यूज के लिए हम बता रहे हैं बाहर की तरफ यूज करना है आपको नियोस्पोरीन इसको इसको नहीं करना है सिर्फ और सिर्फ टॉपिकली इसकीन में यूज करना अब आते हैं सेकंड कंडिशन पर उत्ति सची त सचीजSLू को बहुत दर्द होने लगता है आप स्वालों नहीं कर पाते चीजों को ऐसे बहुत दर्द होता होता है आप स्वालोंी कर पाते चीजों आपर और यहां पर ऐसे infection के कारण बहुत सुजन हो जाता है अन्दर लाल हो जाता है तो तब जाके गारग लिग करना होता है वहां पर जो बेक्टिरियल infection है उसको treat करने के लिए तो तब बीटाडाइन गारग लिंग जो solution वो दिया जाता है तो तो से बीटाडाइन का पर उन ड्रेसिंग वह अलग लिक्वीड होता है तो अब जब मार्केट से खरीद हो अब दुकान से खरीद हो यहां पर तो आप जाके बताएं कि आप किस परपस में यूज करना चाहते है यहां फिर ओइंट्मेंट फॉर्म में आता है जिसको अब नौर्मली किसी घाव पर करेंता है पहिए यहां तो यहां पर जल चीम जायेगा टो उसके टाईंब वक्ता आता है जहां पर आगर बाहर से डश लेना होता को ज्यादा केर लेना होता है। और जब रैपिंग होगा जब ड्रेसिंग होगा उसमें कुछ ने कुछ ऐसे अब नियोस्पॉरिन भी दे सकते हो मगर अलग से कुछ मेडिकेशन से अलग से कुछ क्रीम से जो बर्ण में ज्यादा इस्तमाल किया जाता इंडिया में ऐसे दो इसमें आपको बताऊंगा एक तो है सोफ्रमाइसीन और दूसरा है बर्नॉल यह दो क्रीम बहुत पुरान है यहां से आज से बहुत मतलब तीस चाली साल पुरान आई थिंक बोथ देम इस ब्रैंड यह जो हो गया आपका बर्नॉल अब बर्नॉल का आड देखें होंगे बहुत जगा पर सुफ्रमाइसीन भी बहुत पुरान है यह दो मेडिकेशन ऐसा है जो क्रीम ओएंटमेंट फॉम में आता है यह दूलइए करते हैं बर्नॉल च्जिट्कि बर्नॉल में दोनों प्रकार के नीए सथे होते हैं और यहां पर बात करें सोफ्रमाइसीन में भी एक प्रकार की नहीं एंटिबियोटिक होता है सोफ्रमाइसन में जो एंटिबियोटिक होता है वह उसको कहा जाता है उसको मारने के लिए अच्छा काम करता है इसी कारण जलने वाले जो उंड है उसमें बहुत अच्छा कम करते हैं अगर कोई किसी जगह पर घाओ हो जाए वहां पर सुफ्रमाइसिन देंगे तो काम नहीं करेगा जल जाना वहाँ पर यूज़ करते हैं तो बर्नॉल में अमिनक्री और सेट्रिमाइड बोलके दो अलग अलग टाइप के अंटिबाइटिक प्रॉपर्टी होता है तो यह दो अलग अलग अंटिबाइटिक्स वह बर्नॉल में मौज़ू थे बर्नॉल विद्धे हेल्प आफ टो इस्तवीं ग्हांतिक्स वह बाक्रिया को मारता है जो ग्रम पॉजिटिव engaged व्रप फरी म writings गर्नॉल की स्सिंदा मएं अच्छा होता है दिफ्ट जो घाव जिस कारण होता है किसकार गारण एक तो हो जाता है लेकि अगहाई अगए अगर एप्सक्an बाइट से होता है मच्छर काट दी यहां छोटा बहुत काट होता है तो बाकी के कोई अगर इंसेट काटा उसके कारण या फिर कोई अलग से जीब आपको काट दे तो वह नॉर्मल को तीसरी टाइप का हो जाएगा क्यों कोई अलग अनिमल आपको जाके काटे कोई अलग पश तो तब जाके ज्यादा सीडियस होना है पहली दफा बहुत अच्छा करना है वहाँ पे कोई डस्ट आ जाए मिट्टी लग जाए ऐसा नहीं करना है उसके साथ-साथ आपको क्या करना होता है आपको चेक करना होता है कि कौन सी अनिमल आपको काटा उस वीजाब से अगर टॉक नहीं पड़ेगा तो यह सारे अंटिबाइटिक जो ओइन्मेंट के बाद हमने हैं फिर चार एंटिबाइटिक के तौर पर काम आता है जब आपको उन्ड जो घाओ है पहले दफाँ है या पर जो घाओ है वो जलन के कारण पहले दफाँ बनाएं अगर यह प्रोग्रेस कर जाए तो सिर्फ और सिर्फ यह ट्रॉपिकल ओइन्मेंट से काम नहीं चलेगा आपको एंटिबियोटिक मेडिकेशन भी लेना पड़ेगा उसके लिए डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और एंटिबियोटिक का डोजेज सेट करके उसका मेडिकेशन कंप्लीट करना पड़ेगा तो यह चीज याद रखना अगर ऐसे कोई ना कोई प्रॉब्लम आता है जेनरली रिव टू दस्कीन जहां पर स्कीन में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो यह सारे एंटिसेप्टिक्स आप प्रिफर कर सकते हैं तो यही सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसे वीडियो हम फ्यूचर में भी बनाएंगे थैंक्यू बाई